मेरच में देर रात एक 5 साल की बच्ची के अफरहंट से हरकम मच गया है ये बच्ची रात को गलती से अपने घर से बाहर निकल गई इसी दोरान एक यूवक ने इस बच्ची को अगवा कर लिया ये पूरी घटना पास में लगे सीसी टीवी में कैद हो गई है फुटेज में देखा जा सकता है कि यूवक बच्ची से बात करता है और फिर उसे गोध में ले जाता है बच्ची के माता पिता का रो रो कर बुरा हाल है पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी है बता दे ये घ घटना मेरट के टीपी नगर थाना शेत्र के मुलतान नगर की है जहां वीरेंद्र कुमार किराई के घर में रहते है इस घर के पास ही उनका घर बन रहा है परीजनों के मताबिक रात करीब दो बजे जब उनके परिवार की नींद टूटी तो उन्होंने देखा कि उनकी पा माता पिता ने आसपास के लोगों से पूश्टाच की लेकिन बच्ची का कोई सुराग नहीं मिला तीन घंटे बाद जब बच्ची के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई तो परेशान परीजन पुलिस था ने पहुशे और मामली की पूरी जानकारी पुलिस को दी जिस जो यहां किः दिन जो खिलाव आगला रहा इसके प्रण ओंए तो बेसे का मेरे पाइ कौ गरे तो मेरे शाध़ने तो मैंने एक काम करो तो मैं अरा नुआ धाक थान को तो या गयको वाया जाए गया यह जाएंगा जो भी कोई से ले करख काृं और तो उन्हें देखा क्यामर खुल अestäिक है कि भू si लेकर गया है तो शुक्त ऑनारिको backup back पोरी साथ देना जबसे हमने पुलिस में प्टैकें से घृप हैं कि हमारे घर और जो ठोड़ आकप अब सब्सक्राइक है। तीपी नगर मुल्तान नगर का एक मअमला है। एक बच्ची जो रात में पिता के साथ सो रही थी. ज्यारा बज़े के लगबग अपने घर से निकालाती है और घर से लब बड़ दोसो मीटर आगे आने के बाद वहाँ पर एक CCTV फुटेज में एक आदमी के साथ गोद में जाते हुए दिख रही है अब तक की जो जांच में चीजे निकल के आई हैं पती और पत्मी दोनों की दूसरी शादी है इनकी पहली शादी से भी बच्चे हैं हर बिंदू पर पड़ताल की जा रही है इसमें कैईटी में लगी हुई है इसमें सोजी और सर्विलांस की मदब ली जा रही है शीग्रे पूरे गठना करम से आप सभी कोगत कराए जाएगा